ओम श्री परमात्मा ने नमः। आज मैं आपको, मैंने अपनी एक पिछली वीडियो में कहा था कि मैं आपको धीरे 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 बताऊँगी कि कैसे आपने अपना बगीचा जो है वो बिना खर्च के और सजाना है और घर को। फूल पौधे कम से कम इतने तो लगाने ही हैं कि ताकि आप पूजा कर सकें। और ये देखिए, मैं भी यहाँ बैठी थी, <laughs> वीडियो बनाऊँ और ये देखिए, कबूतर बैठे हैं इत्मीनान से। मैं कहती हूँ ना अपने सभी उसमें आपसे कहती रहती हूँ कि जहाँ पे दाना पानी होएगा और हरियाली होएगी, वहाँ पे बहुत पक्षी आते हैं। और शहरों में तो कितने लोग घोंसले बनाते हैं, नकली के बाजार से लाते हैं, खरीद के नकली के घोंसले और चिड़ियाँ, और तब सजाते हैं अपने घर को। लेकिन उसमें वो बात नहीं आती। देखिए, है ना कितना खूबसूरत नज़ारा। देखिए कितना अच्छा लगता है यहाँ पे बैठ के। दिन भर मुझे पता ही नहीं चलता समय का, कहाँ बीत गया और कैसे इत्मीनान से बैठे हुए। और आज भी मैंने सुबह इतना इन्होंने म्यूजिक, इतना गाना, तरह तरह की चिड़ियों ने गाया है। और लेकिन मैंने वीडियो बनाई तो थी वो, पर जब मैं बाहर आई तो उन्होंने कुछ कम कर दिया था अपना म्यूजिक, गाना। इनका प्रोग्राम चलता है सिंगिंग का। अब मैं खड़ी नहीं होंगी, ज़्यादा वक्त लग जाएगा इसी में ही मुझे। तो अब मैं आपसे बताती हूँ, मैंने अच्छा हाँ एक मैं सबसे पहले, मैं लास्ट में नहीं कहूँगी उस बात को, एक अपनी याद और डालूँगी, जैसे करते हैं ना कितने की वीडियो में लास्ट तक बनी रही है तब बताएँगे उस बात को। तो नहीं, मैं आपसे उस दिन मैंने बता नहीं पाई थी और फिर बाद में भी नहीं बता पाई थी कि मैंने कहा था अपने मैं पौधों का राज बताऊँगी कि क्यों है इतने स्वस्थ। आप मेरी सभी वीडियोस देख लीजिए, कितने ज़्यादा उनमें गुलाब हैं, हर फूल बहुत लदे हुए हैं। और उसका क्या राज है वो मैं आपको अभी शुरू में ही बता देती हूँ। उसका राज है कि एक तो देसी खाद डालती हूँ मैं, गोबर वाली खाद होती है जो सिर्फ वर्ष में एक बार डालती हूँ। और जो पत्ते झड़ते हैं ना जिन पौधों के, उन्हें उसी में रहने देती हूँ, वहीं पे सूख के उनकी वहीं खाद बन जाती है। मैं स्पेशल नहीं करती कि जो जैसे बताते हैं ना इसे ऐसे करिए ये करिए, नहीं वो नहीं, तो उन्हें वहीं पे गिरे रहने देती हूँ और वहीं सूख जाते हैं वो। और जितनी सब्जियां और फल हैं उनके जो छिलके हैं उन्हें भी मैं पौधों के नीचे डाल के उसके ऊपर मिट्टी बुरक देती हूँ ताकि वो जल्दी से बन जाए उनकी खाद वहीं। तीसरा ये पॉइंट है। और एक मुख्य पॉइंट क्या है कि इनसे बातें करनी पड़ती है, इन्हें बहुत दुलारना पड़ता है। एक बार एक एक्सपेरिमेंट किया गया था कि दो पौधों को रखा गया था, एक को म्यूज़िक सुनाया गया था और एक को विदाउट म्यूज़िक। तो जिसे, जिस पौधे को म्यूज़िक में रखा गया था, म्यूज़िक सुनाया गया था, वो तेज गति से बढ़ा था और जिसे उस वातावरण से दूर रखा गया था, वो कम बढ़ा था। तो इसका मतलब क्या है कि ये भी म्यूज़िक सुनते हैं, बातें सुनते हैं, इन्हें भी प्यार पसंद है, दुलार पसंद है। और लेकिन इसमें एक बात और है कि इन्हें ज़्यादा नहीं स्पर्श करना चाहिए। मैं कितने चैनल्स पे देखती हूँ ना कि बहुत नाजुक नाजुक फूल होते हैं, उन्हें बहुत हाथ से पकड़ पकड़ के, वो इन्हें नहीं करना चाहिए। खास तौर पे जो सब्जियों के फूल होते हैं और जो बहुत छोटी छोटी सी आई रहती है ना सब्जियाँ, उन्हें कभी ना टच कर रही है आप। अच्छा मैं धीरे धीरे बताऊँगी आपको, ठीक है? ये तो बहुत देर तक बैठे रहेगा यहाँ पे, अब मैं आपको बताती हूँ। वो देखिए चंद्रमा अभी तक है, ये देखिए आकाश में है ना, ताजुब की बात। साढ़े सात बज रहे हैं इस समय। देखिए अब मैं पौधों के बारे में आपसे बताती हूँ। ये देखिए, मैं सबसे पहले शुरुआत करूँगी गेंदे के फूल से, ठीक है? अभी आजकल तो गेंदे के फूल का सीजन इतना है नहीं है, बहुत लगाई जा रही है, लेकिन मैं बता दूँ ना आजकल लगाते हैं वो पौध कि आपने क्या करना है। तो मैंने आपसे कहा था ना कि बिना खर्चे के आपने ज़्यादा खर्चा नहीं करना है। आप या तो किसी मंदिर में से ले आइए, है ना, मांग लीजिए पुजारी जी से जो फूल होते हैं गेंदे के, वो मांग लीजिए, ठीक है, या बाजार से ले आइए दो चार पाँच रुपए के। एक फूल में भी बहुत पौधे बन जाएँगे, एक बड़ा सा फूल जो काफी हेल्दी हो, है ना, और कच्चा सा ना हो, जिसके ब्राउनिश हो पंखड़ियों में, वो ले आइए एक फूल, और उसे सुखा के उसकी पंखड़ियों को, मतलब पहले सुखा लीजिए, फिर उसे तो, तोड़कर और उसे ऐसे मिट्टी में बुरक दीजिए और ऊपर से मिट्टी डाल दीजिए, तो उसके पौधे तैयार हो जाएँगे। गेंदे के जो फूल है मैं करके भी बता देती हूँ, पर ये मैं आपको जो मुँह जबानी बता रही हूँ उससे भी आप कर लेंगे, क्योंकि जो हम जल चढ़ाती हूँ यहाँ पे, और मैं आपको दिखाती हूँ अभी जो मैं जल चढ़ाती हूँ और फूल चढ़ाती हूँ यहाँ पे, सूर्य देव को चढ़ा देती हूँ, वो गिर के और उसकी कैसे पौध बन जाती है वो मैं आपको दिखाती हूँ अभी। और ये मैं पूजा के लिए लाई थी बाजार से फूल, झूठ नहीं बोलूंगी कुछ भी, ये बाजार के फूल थे। ये देखिए मैंने इसलिए रखे ताकि आपको पता रहे। और ये जो पौधे है ना, ये देखिए, ये सब गेंदे के पौधे, यहाँ पे गमले में मैंने जल चढ़ाया तो देखिए कितने सारे पौधे हैं। ये देखिए, ये सब के आगे आपको फंगल तो दिख ही रहे होंगे, तो आप ये देखिए सब अलग अलग हैं, ये कितने पौधे हैं गुलाब इसके गेंदे के, ये ऐसे उग गए।
ये देखिए तो ये पौध उग जाएगी आपकी, है ना? और गेंदे का फूल विष्णु भगवान जी को बहुत प्रिय है, सत्यनारायण जी को भी बहुत प्रिय है। ये देखिए, ये है गेंदे के, इधर भी उगे हैं, ये देखिए कितने उग गए हैं। ये देखिए इस गमले में भी उग गए हैं, यहाँ उग गए, देखिए इस गमले में कितने उग गए हैं अपना भी। ठीक है, एक तो ये गेंदा हो गया। दूसरा मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने ये निकाल दिया, ये है जर्मनी गेंदा। ये पीले वाला जो फूल है ना, ये पीले पीले फूल, इसे जर्मनी गेंदा कहते हैं। ये आपको अगर कहीं मिले तो देखिए, मैंने ये निकाला इसलिए पौधा, ये देखिए ये है ना, ये ऐसे जड़ है, मैंने जान बूझ कर इसे ऐसे गमले के ऊपर रखा है ताकि आप पहचान लें इसे। ये देखिए, ये मैंने ऐसे निकाला है। ठीक है, मैं इसे नीचे रख देती हूँ। ये देखिए, ठीक है, ये जर्मनी गेंदा हो गया, ये लगा लीजिए, बहुत फैल जाता है ये। जो पूरी क्यारी है पीले पीले जर्मनी गेंदों की, ये मुझे किसी ने दिया था और ये देखिए कैसे कितना फैल गया है ना। ये लगा लीजिए आप। और सदाबहार, ये देखिए, ये देखिए सदाबहार, ये मैंने छोटी सी प्लास्टिक की इसमें लगाया है। अगर आप गमले नहीं ले सकते जो लोग, तो ये देखिए कितना अच्छा, कितना हेल्दी है ये। ये लगा लीजिए, ये भी भगवान को चढ़ते हैं, सब भगवानों को चढ़ते हैं। ये है चमेली के फूल, देखिए बड़ी वाली, ये इसकी मैंने ये डंडी तोड़ के इसलिए रखी है, आप ये डंडी कहीं से मिले तोड़ के लगा लीजिए, मांग लीजिए किसी। ये देखिए, ये ऐसे पक्की डंडी होनी चाहिए, ऐसे तोड़ना है जहां पे गांठ होएगी, ये देखिए ऐसे। और इसका जो ये है ना खाल है जो नीचे ग्रीन कलर की, इसे हटा दीजिए, बाकी कुछ नहीं करना है अपने, ऐसे है ये। ये देखिए, और पानी देती रहिए इसमें बिल्कुल, और छाया में रखिए। ये हो गया एक। और एक ये छोटी चमेली है, देखिए ये वाली, ये शिव जी को बहुत पसंद है। ये देखिए, ये भी ऐसी तोड़ी है मैंने, जहां पे गांठ है उस टाइप से तो वहां से तोड़ लीजिए। देखिए ये लगा लीजिए। ये देखिए क्रोटन है रंगीन पत्तों का, इसकी भी डंडी लग जाती है। मैंने देखिए प्लास्टिक के पैकेट में लगाया है, देखिए छोटा सा पैकेट है ये क्रोटन, ये रंगीन पत्तों वाला, ये लगा लीजिए। ठीक है। अच्छा, सदाबहार के बहुत रंग होते हैं, मैं अभी फिलहाल आपको दो ही दिखा रही हूँ। ये देखिए, एक ये वाला और एक ये, और क्रोटन एक ये है। देखिए ये वाला क्रोटन। कोई भी क्रोटन हो, ऐसा आप पहचान लीजिए इन पत्तों को, इसमें क्रोटन कहते हैं तो इसकी एक डंडी लगा लीजिए। देखिए, जैसे ये डंडी आ रही है ना यहाँ पे, डंडी लगा लीजिए। ठीक है? वो देखिए, अभी तक वहीं बैठा है। अभी यहीं बैठा है। ये लगा लीजिए। और बताती हूँ मैं आपको। घास अगर कहीं मिले आपके पास जगह है अगर कहीं पे घास दिखे आपको, ये देखिए घास है ये। ये अंग्रेज़ी घास कहते हैं इसे। ये लगा लीजिए एक उसमें, बाउल में। एक होता ना कसोरा टाइप, अगर आपके पास जगह नहीं है तो उसमें लगा लीजिए और बीच में एक पौधा लगा दीजिए, है ना? आप अपने कल्पना से कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी साकार रूप दे सकते हैं अपने घर को। और लटकने के लिए आप लगाइए टर्टल वाइन, ये देखिए, ये गमलों में लगाइए ना मैंने टर्टल वाइन, ये पहचान लीजिए इसे, ये ऐसी झालर लटकती है इसकी, बहुत अच्छी लगेगी। इसकी तोड़ के एक डंडी लगा लीजिए तो कहीं गिर जाती है ना डंडी तो भी लग जाती है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए एलोवेरा का इसमें लग गई। ये एलोवेरा लगा सकते हैं कहीं से एक ले लीजिए, जैसे देखिए इसमें छोटी सी इसमें लगाए हैं मैंने हांडी में, और ये बहुत अच्छे होते हैं स्वास्थ्य के लिए। मैं बाद में बताऊँगी कभी इसकी डिटेल्स में आपको, है ना। फेस पे भी लगाते हैं इसकी, ये एक तोड़ लीजिए एक डंडी, और उसमें बीच में से जो गुद्दा निकलता है फेस पे लगाइए, बहुत अच्छा चेहरे पे चमक आती है। और लेकिन उसके साथ साथ ना अपने संस्कार बहुत अच्छे रखने हैं आपने। और मिट्टी के बारे में मैंने आपसे जो बताया था, मैं आपसे फिर कह दूं कि जैसे मैंने भी बताया ना, उसमें गोबर की खाद डालिए, पत्ते टहने दीजिए उसी में, और इन फूल पौधों को प्यार कीजिए, पानी समय पे दीजिए। और इस चक्कर में बिल्कुल मत पड़िए, ये बात मैं भूल गई थी, मुझे शुरू में कहनी थी, ये जितने मैंने आपको plants बताए हैं तो इस चक्कर में मत पड़िए, इतनी मात्रा इस मिट्टी की डालनी है, इतनी मात्रा, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि ये मैंने आपको जितने पौधे बताए हैं ये हिंदुस्तान के हर कोने में लगते हैं, कहीं भी लगा लीजिए, और सबकी मिट्टी अलग अलग होती है, फिर कैसे लग जाते हैं ये, तो सबकी मिट्टी तो अलग अलग ढंग की होती है, ये हो जाते हैं खुद एडजस्ट। हाँ बहुत कम, ये मैं आपसे बात बता दूं, जो पौधे कश्मीर में जहाँ बहुत बर्फ पड़ती है, कि अखरोट है या काजू है या किशमिश है, ये चीज़ें जो अलग अलग ही उसमें होते हैं, उनके लिए तो मैं कहूँगी खैर उन्हें अपना वैसा ही क्लाइमेट चाहिए, लेकिन इनके लिए ऐसा कुछ नहीं है। तो ये लगाइए आप बस और खुशहाल बनाइए। ये देखिए, हाँ ये मैं बताना भूल गई थी, गुड़हल का, ये देखिए, और मुझे बड़ा दुख आया देख के ना, ये देखिए दो टूट गए आज, ये मैंने तोड़े नहीं है ये, ये भी टूट गया और ये कली टूट गई। जीवन ऐसे ही है बस। इसने आँखें भी नहीं खोली थी अभी। मेरा मन बहुत दुखी होता है इस तरह देख के। और गुड़हल कई रंग में होता है। ये अलग रंग का गुड़हल है। वैसे मैंने जो पैकेट में लगाया है, ये देखिए। मैंने इसे एक छोटे से पैकेट में लगाया तो ये लगा लीजिए अब डंडी। मैं हटाती हूँ अभी फूल, दिखाती हूँ। ये देखिए, ये लगा लीजिए। अब मैं अपने शब्दों को यहीं विराम दूँगी और मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप इस वीडियो को देख के अपने घर में छोटे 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 पौधे इतने लगा ही लेंगे कि आप आपके घर को खुशहाल भी बनाएँ और महका भी लें खुशबू से और भगवान को चढ़ा सकें। और वो देखिए भी तो वहीं बैठा है। धन्यवाद।